हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। ये घटना चक्र हिस्ट्री का डिस्कशन है। हम लोग आधुनिक भारतीय इतिहास को DISCUSS करें, जिसमें आज का टॉपिक है कैबिनेट मिशन योजना 1946। सबसे पहले इस टॉपिक को DISCUSS करेंगे, इसके बाद इस पर आधारित अब तक जितने भी प्रश्न पूछे गए उन सभी प्रश्नों को एनालिसिस करेंगे। डिस्कशन को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि इसका पीडीएफ अवेलेबल है। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Telegram channel, Telegram quiz group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पर इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को अपडेट कर दिया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, ब्रिटेन में 26 जुलाई 1945 को एटली के नेतृत्व में ब्रिटिश मंत्रिमंडल ने सत्ता ग्रहण की। नौसेना विद्रोह के बाद 19 फरवरी 1946 को भारत सचिव लॉर्ड पैथिक लॉरेंस ने भारत में संवैधानिक सुधारों के लिए एक शिष्टमंडल भेजने का निर्णय लिया। cabinet mission 24 मार्च 1946 को दिल्ली आया, याद रखिएगा। और अगर बात करें तो इसके अध्यक्ष किसके, तो संवैधानिक सुधारों के लिए जो लॉर्ड पैथिक लॉरेंस थे, इन्होंने भारत में एक शिष्टमंडल भेजने का निर्णय लिया, जिसके अध्यक्ष भारत मंत्री लॉर्ड पैथिक लॉरेंस थे और अन्य दो सदस्य स्टैफोर्ड क्रिप्स जो कि अध्यक्ष बोर्ड ऑफ ट्रेड थे, यानी बोर्ड ऑफ ट्रेड के ये अध्यक्ष थे स्टैफोर्ड क्रिप्स, और नौसेना मंत्री थे जिनका नाम था एवी अलेक्जेंडर। ये दो अन्य सदस्य के रूप में मतलब कि इस शिष्टमंडल में शामिल थे। cabinet mission ने त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था को सुझाया था, प्रांतों के छोटे या बड़े गुट बनाने के अधिकार की पुष्टि की और प्रांतों को अ, ब और स तीन श्रेणियों में विभक्त किया। 16 मई 1946 को cabinet mission ने अपने प्रस्तावों की घोषणा की। इसके प्रमुख प्रस्ताव थे, पहला, भारत की एकता बनाई रखी जाए। दूसरा, मुस्लिम लीग की पाकिस्तान की मांग ठुकरा दी गई। तीसरा, भारत एक संघ होगा जिसमें ब्रिटिश प्रांत तथा देशी रियासतें शामिल होंगी। चौथा, संविधान निर्मात्री संस्था का संविधान निर्मात्री संस्था या संविधान सभा का गठन प्रांतीय विधानसभाओं, ठीक है, प्रांतीय विधानसभाओं तथा देशी रियासतों के प्रतिनिधियों के द्वारा किया जाएगा। cabinet mission 1946, याद रखिए, cabinet mission 1946 ने वायसराय की एग्जीक्यूटिव एग्जीक्यूटिव काउंसिल का पुनर्गठन कर अंतरिम सरकार के गठन का सुझाव दिया, जिसमें वार मेंबर सहित सभी विभाग भारतीय सदस्यों के द्वारा जो है धारण किए जाने थे। कैबिनेट मिशन योजना के पक्ष में गांधी जी पूरी तरह से थे। कैबिनेट मिशन योजना के पक्ष में गांधी जी पूरी तरह से थे। इस योजना के संदर्भ में गांधी जी ने कहा, यह योजना उस समय की परिस्थितियों के परिप्रेक्ष्य में सबसे उत्कृष्ट योजना थी, जिसमें ऐसे बीज थे जिनसे दुख की मारी भारत भूमि यातना से मुक्त हो सकती थी। तो कहने का मतलब था कि गांधी जी का इसमें वो झलक दिखता था कि जो दुख के मारी, यानी दुख से परिपूर्ण जो भारत भूमि थी, जो यातना से परिपूर्ण थी, ये इस वजह से जो है कैबिनेट मिशन योजना के वजह से जो है ये मुक्त हो सकती थी दुख से या अपनी यातना से। मौलाना अबुल कलाम आजाद कैबिनेट मिशन के भारत आगमन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। पहला प्रश्न है, कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? तो याद रखिएगा सर पी लॉरेंस के द्वारा, डी ऑप्शन। ब्रिटेन में 26 जुलाई 1945 को एटली के नेतृत्व में ब्रिटिश मंत्रिमंडल ने सत्ता ग्रहण की। नौसेना विद्रोह के बाद 19 फरवरी 1946 को, यानी द्वितीय विश्व युद्ध के बाद, भारत सचिव लॉर्ड पैथिक लॉरेंस ने भारत में संवैधानिक सुधारों के लिए एक शिष्टमंडल भेजने का निर्णय लिया। इसके अध्यक्ष भारत मंत्री लॉर्ड पैथिक लॉरेंस थे। अन्य दो सदस्य स्टैफोर्ड क्रिप्स और एवी अलेक्जेंडर थे। सेकंड प्रश्न है, 1946 के कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किया गया था किसके द्वारा? 1946 के कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किया गया था किसके द्वारा किया गया था? सर पैथिक लॉरेंस के द्वारा। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। थर्ड नंबर है, इनमें से कौन कैबिनेट मिशन के सदस्य नहीं थे? इनमें से कौन कैबिनेट मिशन के सदस्य नहीं थे? सही जवाब है Wavell, B option. Four number है, निम्नलिखित में से किसने 1946 के कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किया था? निम्नलिखित में से किसने 1946 के कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किया था? याद रखिएगा सर पैथिक लॉरेंस, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। फाइव नंबर है, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद 1946 में कौन भारत आया था? द्वितीय विश्व युद्ध के बाद 1946 में कौन भारत आया था? सही जवाब है कैबिनेट मिशन, यानी बी ऑप्शन। सिक्स नंबर है, निम्न में से किस एक ने भारत के लिए त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था का प्रस्ताव किया था? किस एक ने भारत के लिए त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था का प्रस्ताव किया था?
सही जवाब है कैबिनेट मिशन ने, यानी डी ऑप्शन। कैबिनेट मिशन मार्च 1946 में भारत पहुंचा। इस मिशन के सदस्य स्टैफोर्ड क्रिप्स, जो कि अध्यक्ष बोर्ड ऑफ ट्रेड के थे, पैथिक लॉरेंस ये भारत सचिव थे और एवी अलेक्जेंडर ये नौसेना मंत्री थे। इसने त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था को सुझाया था। प्रांतों के छोटे या बड़े गुट बनने के अधिकार की पुष्टि की। प्रांतों को अ, ब और स तीन श्रेणियों में विभक्त किया। सेवन नंबर है, इनमें से कौन 1946 ईस्वी में भारत भेजे गए कैबिनेट मिशन का एक सदस्य नहीं था? इनमें से कौन 1946 ईस्वी में भारत भेजे गए कैबिनेट मिशन का एक सदस्य नहीं था? तो सही जवाब है रैमजे मैकडोनाल्ड, यानी बी ऑप्शन। प्रश्न संख्या एट है, 1946 का कैबिनेट मिशन तीन कैबिनेट मंत्रियों से गठित था। निम्नलिखित में से कौन इसका सदस्य नहीं था? 1946 का कैबिनेट मिशन तीन कैबिनेट मंत्रियों से गठित था। निम्नलिखित में से कौन इसका सदस्य नहीं था? इसका जो सदस्य नहीं था लॉर्ड एमरी, यानी डी ऑप्शन। नाइन नंबर है, निम्नलिखित में से कौन एक कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? कौन एक कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? याद रखिएगा जॉन साइमन ये कैबिनेट मिशन के सदस्य नहीं थे। प्रश्न संख्या दस है, इन व्यक्तियों में कौन कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? इन व्यक्तियों में से कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था, कौन नहीं था? William Wood, option A. ग्यारह नंबर है, इसका प्रस्ताव मई में आया। इसमें अभी भी भारत को विभाजन मुक्त रखने की आकांक्षा थी, जिसका ब्रिटिश प्रांतों से मिलकर बने एक संघीय राज का स्वरूप होना था। ये जो उद्धरण है किसका संबंधित है, यानी ये, ये जो उद्धरण है का संबंध है किसके साथ इसका जो है संबंध है? इसका प्रस्ताव मई में आया। इसमें अभी भी भारत को विभाजन मुक्त रखने की आकांक्षा, आकांक्षा थी, जिसका ब्रिटिश प्रांतों से मिलकर बने एक संघीय राज का स्वरूप होना था। उपयुक्त उद्धरण का जो संबंध है किससे है? तो देखिए ये जो उद्धरण दिया गया है इसका जो संबंध है कैबिनेट मिशन से है, डी ऑप्शन। 16 मई 1946 को कैबिनेट मिशन ने अपने प्रस्तावों की घोषणा की। ये प्रमुख प्रस्ताव थे। पहला, भारत की एकता बनाई रखी जाए। दूसरा, मुस्लिम लीग की पाकिस्तान की मांग ठुकरा दी गई। तीसरा, भारत एक संघ होगा जिसमें ब्रिटिश प्रांत और देशी रियासतें शामिल होंगी। चौथा, संविधान निर्मात्री संस्था या संविधान सभा का गठन प्रांतीय विधानसभाओं और देशी रियासतों के प्रतिनिधियों के द्वारा किया जाए। बारह नंबर है, कैबिनेट मिशन योजना के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है?
cabinet mission योजना के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा पाकिस्तान की स्वीकृति। ठीक है, जो सही नहीं है पाकिस्तान की स्वीकृति, यानी सी ऑप्शन। तेरह नंबर है, निम्नलिखित में से किसने वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल के पुनर्गठन का सुझाव दिया जिसमें वार मेंबर सहित सभी विभाग भारतीय नेताओं के द्वारा धारण किए जाने थे? किसने वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल के पुनर्गठन का सुझाव दिया जिसमें वार मेंबर सहित सभी विभाग भारतीय नेताओं के द्वारा धारण किए जाने थे? सही जवाब है कैबिनेट मिशन 1946। cabinet mission 1946 ने वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल का पुनर्गठन कर अंतरिम सरकार के गठन का सुझाव दिया, जिसमें वार मेंबर सहित सभी विभाग भारतीय सदस्यों के द्वारा धारण किए जाने थे। चौदह नंबर है, कैबिनेट मिशन के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? कैबिनेट मिशन के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तीन कथन दिए गए, बताइए इनमें से कौन कौन सा कथन सही है। कैबिनेट मिशन के बारे में अगर बात करें तो इस, इसने एक संघीय सरकार के लिए सिफारिश की, बिल्कुल सही है। दूसरा है, इसने भारतीय न्यायालयों की शक्तियों का विस्तार किया, यह सही नहीं है। और इसने आईसीएस में और अधिक भारतीयों के लिए उपबंध किया, यानी केवल पहला ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। कैबिनेट मिशन 24 मार्च 1946 को दिल्ली पहुंचा और भारत के विभिन्न राजनीतिक दलों से लंबी बातचीत हुई। भारत की प्रमुख राजनीतिक पार्टियां मुस्लिम लीग और कांग्रेस के बीच भारत की एकता और बंटवारे के विषय में समझौता नहीं हो सका, इसीलिए शिष्टमंडल ने अपनी ओर से समस्या का हल प्रस्तुत किया। ये प्रस्ताव वायसराय लॉर्ड वेवेल और शिष्टमंडल ने एक संयुक्त वक्तव्य में 16 मई 1946 को प्रकाशित किए। लंबे समय की योजना के रूप में कैबिनेट मिशन ने पाकिस्तान की मांग को अस्वीकार कर दिया। कैबिनेट मिशन के अन्य सुझाव जो थे वो निम्नलिखित थे। पहला, भारत में ब्रिटिश भारत और रियासतों का एक मिला जुला संघ होना चाहिए जो देशी मामलों, रक्षा और संचार साधनों की देखभाल करे, उनके लिए कर लगा सके। दूसरा, संघ की कार्यकारिणी और शिष्ट संघ की कार्यकारिणी और विधानमंडल में ब्रिटिश भारत और रियासतों के प्रतिनिधि होने चाहिए। तीसरा है, प्रांतों के केंद्रीय विषयों को छेड़ छोड़कर सभी मामलों में पूर्ण स्वायत्तता प्राप्त हो और शेष शक्तियां उन्हीं के पास हो। चौथा, प्रांतों को छोटे या बड़े गुट बनाने का अधिकार हो। इन गुटों इन गुटों के क्या अधिकार होंगे इसका निर्णय वे स्वयं करेंगे। पांचवा, इनमें प्रांतों को तीन वर्ग अ, ब, स में बांटने की बात कही गई। हिंदू बहुसंख्यक प्रांत मद्रास, बंबई, मध्य प्रांत, संयुक्त प्रांत, बिहार, उड़ीसा वर्ग अ में होंगे। उत्तर पश्चिम के मुस्लिम बहुसंख्यक प्रांत पंजाब, सीमा प्रांत सीमा प्रांत और सिंध वर्ग बी में बी में होंगे और वर्ग जो स है, ब ब में और वर्ग जो स है, इसमें बंगाल और असम होंगे। इस प्रस्ताव में न्यायालय की शक्तियों और आईसीएस में भारतीयों की संख्या बढ़ाने के जो प्रबंध थे, इसमें प्रावधान नहीं किए गए थे। cabinet mission भारत में कब आया? पंद्रह नंबर प्रश्न है, cabinet mission भारत में आया, कब आया? तो देखिए, इसके बारे में ऑलरेडी हम लोगों ने DISCUSS कर लिया है, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ई। सोलह नंबर है, दो वक्तव्य दिए गए। कथन ए 1946 में मुस्लिम लीग ने cabinet mission plan के लिए दी गई अपनी स्वीकृति वापस ले ली थी। कारण 1946 में गठित अंतरिम सरकार में मुस्लिम लीग शामिल हुई थी। इन दोनों में से जो कथन सही है बताइए। देखिए, अगर बात करें तो कथन ए और कारण दोनों सही है, परंतु कारण आर कथन ए की सही व्याख्या नहीं है, तो बी ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। इसके बारे में अगर बात करें तो देखिए, cabinet mission plan को बहुत जो है अनिच्छा, यानी कांग्रेस प्रांतों के गुट बनाने पर अप्रसन्न थी और लीग पाकिस्तान के न मानने पर, तो अनिच्छा के साथ यानी रुचि न होने के साथ कांग्रेस और लीग ने स्वीकार कर लिया। ठीक है, और 10 जुलाई 1946 को जब नेहरू ने यह कहा कि सामूहिकरण जो है, सामूहिकीकरण अनिवार्य नहीं है, समूह बी और स, समूह ब और स के राज्य असम और उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत समूह में शामिल होने से इनकार कर सकते हैं। इसके बाद मुस्लिम लीग ने cabinet mission को जो है अस्वीकार कर दिया और सीधी कार्यवाही का प्रस्ताव किया। बाद में वायसराय ने कांग्रेस के जवाहरलाल नेहरू को अंतरिम सरकार बनाने का निमंत्रण दिया। इसमें मुस्लिम लीग को भी सम्मिलित होने को कहा गया, जिससे उसने अस्वीकार कर दिया। बाद में वायसराय के पुनः सुझाव देने पर उसने मुसलमानों के हितों की रक्षा के लिए 13 अक्टूबर 1946 के प्रस्ताव के द्वारा इसमें सम्मिलित होना स्वीकार किया। स्पष्ट है, कथन कारण दोनों सत्य है, परंतु कारण कथन की सही व्याख्या नहीं है। सत्रह नंबर है, कांग्रेस के निम्नलिखित नेताओं में से कौन एक cabinet mission योजना के पक्ष में पूरी तरह से था? कांग्रेस के निम्नलिखित नेताओं में से कौन एक cabinet mission योजना के पक्ष में पूरी तरह से था? तो सही जवाब है महात्मा गांधी। cabinet mission योजना के पक्ष में गांधी जी पूरी तरह से सहमत थे। इस योजना के संदर्भ में गांधी जी ने कहा, यह योजना उस समय की परिस्थितियों के परिप्रेक्ष्य में सबसे उत्कृष्ट योजना थी, जिसमें ऐसे बीज थे जिनसे दुख की मारी भारत भूमि यातना से मुक्त हो सकती थी। 18 नंबर है, वह कौन सा कांग्रेस अध्यक्ष था जिसने क्रिप्स मिशन और लॉर्ड वेवेल दोनों से बात की, वार्ताएं की, बातचीत की? वह कौन सा कांग्रेस अध्यक्ष था जिसने क्रिप्स मिशन और लॉर्ड वेवेल दोनों से बात मतलब कि वार्ताएं की, वार्तालाप की? तो सही जवाब है अबुल कलाम आजाद।
अबुल कलाम आजाद 1940 से 1946 तक कांग्रेस का अध्यक्ष रहे। उन्होंने क्रिप्स मिशन यानी 1942 में और लॉर्ड वेवेल 1945 में दोनों से जो है वार्तालाप की, बातचीत की। 19 नंबर है, cabinet mission के भारत आगमन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? cabinet mission के भारत आगमन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? याद रखिएगा मौलाना अबुल कलाम आजाद, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। मौलाना अबुल कलाम आजाद cabinet mission के भारत आगमन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। श्री आजाद को मिशन के साथ विचार विमर्श करने के लिए कांग्रेस कार्य समिति ने पूर्ण अधिकार दे रखा था। 6 अप्रैल 1946 को उन्होंने सर्वप्रथम cabinet mission के सदस्यों से मुलाकात की। इसी के साथ आज का जो सेशन है समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में संविधान सभा 1946 के बारे में DISCUSS करेंगे। आप अपना प्रतिक्रिया देते रहें, आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है और आप लोगों ने हमें काफ़ी सपोर्ट किया है। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, ज्वाइन करके, शेयर करके हमें आप लोगों ने जितना भी सपोर्ट किया है बहुत बहुत धन्यवाद है। आप लोग इसी तरह अपना जो है सपोर्ट देते रहें, हमें जो है आगे बढ़ाते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, अभी के लिए इतना ही।